Injection anti D ये कौन सा injection है, किन सूरत हाल में लगाना चाहिए, कौन सी ख़वातीन को लगता है ये टीका और इसकी क्या इम्पोर्टेंस है, इसके क्या फ़ायदे हैं, आइए देखते हैं इस वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं डॉक्टर Fozia Umber Qureshi हूँ, मैं प्रोफेसर ऑफ गायनाकोलॉजी हूँ। आज हम इस जिस टॉपिक पे बात करने लगे हैं वो है कि क्या ऐसे कोई महंगे हिफाजती टीके होते हैं जो कि हमल होने से पहले उन ख़वातीन को लगा दिए जाएं जिनके के पहले बच्चे नहीं बचे या ज़ाया हो गए हैं या फ़ौत हो गए हैं। क्या कोई ऐसी इस नाम की कोई हकीकत है, कोई ट्रीटमेंट है ऐसी अवेलेबल कि नहीं? क्या इसकी कोई बेसिस भी है साइंटिफिक या बस लोगों ने ऐसी बातें ही बना दी हैं? आ, मैं आपको ये बात क्लियर कर दूं कि साइंस बहुत क्लियर है। साइंस हमेशा बिल्कुल लॉजिक और रैशनल तरीके से ही बात करती है, लेकिन आ, कम इल्मी की वजह से या गलत फहमियों की बुनियाद पर हमारे माशरे में ऐसी बहुत सारी बातें सरायत कर गई हैं हमारे माशरे में जिनकी किसी किस्म की कोई साइंटिफिक बेसिस नहीं है और वो सिर्फ एक बेबुनियाद तवहम परस्ती को लेकर जो बातें जवान लड़कियों के या जो शादीशुदा हैं या जिनकी अभी प्रेगनेंसी के लॉसेस हुए हैं उनको अजीब अजीब किस्म की ट्रीटमेंट्स बताई जाती हैं कि जी ये ट्रेडिशनली ये ट्रीटमेंट है, आप फ़लाने टीके लगवाएं, फ़लाने टीके लगवाएं, उससे आपके बच्चे ठीक हो जाएंगे या बच जाएंगे, या हस्बैंड वाइफ का ब्लड ग्रुप डिफरेंट है तो ये वाला टीका लगाएं, हस्बैंड वाइफ का ब्लड ग्रुप एक जैसा है तो ये लगाएं, वगैरह वगैरह। ऐसी किस इस किस्म की कोई बहुत ज़्यादा साइंस नहीं है। चीज़ें बहुत सिंपल और क्लियर हैं, लेकिन माशरे की बेबुनियाद और कम इल्मी पर मबनी बातों की वजह से मेडिकल ट्रीटमेंट को डिस्टर्ब कर दिया है और मेडिकल ट्रीटमेंट को समझे एक मेल प्रैक्टिस उसमें ऐड हो गई है। मैं आज बात करने लगी हूँ injection anti D के हवाले से। Injection anti D वो महंगा टीका है जिन वो जो कि सिर्फ उन ख़वातीन को ही लगेगा जिनके हस्बैंड का ब्लड ग्रुप पॉजिटिव है, चाहे वो ए है, बी है या ओ है या ए बी है। माँ का ब्लड ग्रुप नेगेटिव है, हस्बैंड का ब्लड ग्रुप पॉजिटिव है और नौज़ाइदा बच्चे का ब्लड ग्रुप जैसे ही वो पैदा हुआ है फ़ौरन उसका ब्लड ग्रुप टेस्ट किया गया है और वो अपने बाप पे है, यानी कि पॉजिटिव है, चाहे वो A B, A B O या ओ या जो भी है।
अगर बेबी का ब्लड ग्रुप अपने फादर के ब्लड ग्रुप के की तरह पॉजिटिव है तो फिर मदर जो इनका ब्लड ग्रुप नेगेटिव है उनको एक महंगा टीका, जिसको हम आम ज़बान में महंगा टीका कहते हैं लेकिन उसका scientific name injection anti D है, वो लगना लाजमी है। पैदाइश के बहत्तर घंटे के अंदर अंदर अगर इस injection को लगा देते हैं तो आइंदा आने वाली प्रेगनेंसीज भी सेव हो जाती हैं, मिसकैरेज होने के, हमल ज़ाया होने के और अगले नौज़ायदा बच्चों में यरकान से फौत होने की या यरकान से मेंटल रिटार्डेशन होने की शरह तनासुब में बहुत कमी आ जाती है, आलमोस्ट नेग्लिजिबल हो जाते हैं। तो ये बात बहुत ज़रूरी है कि माँ और का ब्लड ग्रुप प्रेगनेंसी के शुरू में ही और इवन प्रेग्नेंट होने से पहले ही प्री प्रेगनेंसी केयर में ही मदर का ब्लड ग्रुप एग्जैक्टली ज़रूर पता होना चाहिए। और <clears throat> अगर मदर का blood group R H negative है, चाहे वो ए नेगेटिव है, बी नेगेटिव है, ओ है या ए बी नेगेटिव है, अगर आर एच नेगेटिव है और उनके हस्बैंड का blood group R H positive है तो फिर she is a candidate के उसके मुख्तलिफ टेस्ट हों हमल के दौरान भी एक या दो मरतबा और बच्चे का भी ब्लड ग्रुप टेस्ट हो जब बेबी पैदा हुआ है। लेकिन अगर baby for example premature delivery भी हुई है, इवन मिसकैरेज भी हुई है या हमल के दौरान इवन ब्लीडिंग भी हुई है, बहुत सारी ऐसी भी सिचुएशंस हैं, तो भी उसको एंटी डी का injection लगना ज़रूरी है। लेकिन ये एंटी डी का injection आइंदा आने वाली प्रेगनेंसी से बचाव के लिए ज़रूर है, लेकिन ये नहीं है कि चूँकि पीछे बच्चे ज़ाया हो गए हैं इसलिए बग़ैर किसी वजह के ही एंटी डी का टीका लगा दिया जाए ताकि वो आइंदा आने वाली उसकी प्रेगनेंसी सेव हो जाए। ये इस तरीके से नहीं वर्क करता। इसके लिए आपको ऑफ कोर्स स्पेशलिस्ट से कंसल्टेशन लेने की ज़रूरत है। आप मुझसे भी मशवरा करने आ सकते हैं। मेरा नाम डॉक्टर फौजिया अंबर कुरैशी है, मैं प्रोफेसर ऑफ गायनी हूँ, शालामार हॉस्पिटल में भी अवेलेबल हूँ और पंजाब मेडिकल सेंटर में भी। आपका बहुत शुक्रिया।